हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि chhat par bakri palan kaise karen। बहुत से लोग चाहते हैं कि हम बकरी पालन करें, पर वो बकरी पालन इस वजह से नहीं कर पाते हैं क्योंकि क्योंकि उनके पास जगह नहीं हो पाती है। वो कहते हैं कि इनके पास जगह नहीं है तो इसलिए वो बकरी पालन नहीं कर सकते। पर ऐसा कुछ नहीं है, बकरी को आप कहीं भी पाल सकते हैं। अगर आपके पास छत है, छत पे भी आप बकरियों को पाल सकते हैं और बकरी के साथ साथ आप मुर्गी भी पाल सकते हैं। बस आपको उनके लिए ढंग की व्यवस्था करनी पड़ेगी, जैसे कि एक इनके लिए कमरा व्यवस्था करना पड़ेगा जहाँ ये रहें दिन भर और रात काटें, जैसे बरसात, ठंड और दोपहर में जो दिन में तगड़ी धूप होती है वो काट सकें। और बाकी आप देख ही रहा होगा कि किस तरह ये आराम से रह रहे हैं छत पे भी, इनको छत पे बिल्कुल दिक्कत नहीं होती है। आप हर किसी के पास छत होती है, अपनी खाली छत को आप इस तरह भी यूज़ कर सकते हैं। इससे आप एक तरह से साइड बिजनेस कर सकते हैं और इनकम का सोर्स बढ़ा सकते हैं अपना। और बकरी बहुत आसानी से पाली जा सकती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। और बकरी जो है वो कुछ भी खा लेती है। जैसे मैंने अपने घर का झूठा वगैरह सब यहीं पर डाल देता हूँ तो ये बकरियाँ खा लेती हैं। और अगर ये बकरियाँ नहीं खा पाती हैं जो चीज़, तो वो मुर्गियाँ भी जो है साथ में वो भी खा लेती हैं। जिससे मेरा ये होता है कि घर का जो वेस्ट वगैरह होता है वो मुझे फेंकना नहीं पड़ता है, ना कहीं इधर उधर डालना पड़ता है कि कोई जानवर खा ले बाहर का, तो मुझे इस चीज़ की टेंशन नहीं रहती है। वो ये बकरियाँ और ये मुर्गियाँ खा लेती हैं। और आप चाहें तो सिर्फ बकरी पाल सकते हैं, आप चाहें तो दोनों चीज़ भी पाल सकते हैं, बकरी और मुर्गी दोनों। और मैंने जो ये बकरी का काम किया है ये दो ब्रीड पे किया है, एक तो देसी है और एक गुजरी है। तो जो गुजरी बकरियां हैं वो काफ़ी हाइट में लंबी होती हैं और शरीर से बड़ी होती हैं, और जो देसी होती हैं छोटे होते हैं। लेकिन अगर आपके पास आपने सही बकरे रखे हैं और मतलब जो बकरियां हैं देसी भी हैं वो सही, जैसे ये बकरी है देसी, इसकी सही हाइट ग्रोथ है, तो अगर आपने गुजरी बकरे से क्रॉस कराया हाई ब्रीड से तो जिसका रिजल्ट होता है वो काफ़ी अच्छा आता है। वो लगभग गुजरी जैसा ही आता है, लेकिन प्योर तो नहीं कह सकते, लेकिन अच्छा खासा वो रिजल्ट आ जाता है। तो आप भी इस तरह करके अपने बकरी पालन में सुधार कर सकते हैं और कुछ नया बना सकते हैं। वैसे तो आप इनके लिए बहुत सी चीज़ें लाना पड़ती हैं, जैसे पानी के लिए टब लाने पड़ेंगे और खाने के लिए फीडर लाने पड़ेंगे। और जैसे आप देख ही रहे हैं कि मैंने ये वीडियो छत पे ही बनाई है, तो ऐसा नहीं है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ। ये बकरी मैंने छत पे ही पाल रखी है और छत पे ही इनका पालन करते आ रहे हैं और काफ़ी टाइम से हो रहा है। छत पे इस पर कोई ऐसे कोई दिक्कत नहीं आती है। बस गर्मियों में ये होता है कि गर्मियाँ ज़्यादा होती हैं तो इनको गर्मी ज़्यादा लगती है, लेकिन ये सह लेती हैं। आप बकरियाँ भी ऐसी जगह से लाएँ जो गर्मी सह चुकी हों, जैसे कि गुजरी हो गई और बरबरी हो गई, और भी बकरियाँ होती हैं जैसे कि सिरोही हो गई, ये सब बकरियाँ जो हैं, नागौरी हो गई, ये सब बकरियाँ गर्मी सह सकती हैं। तो आप इन सबको पालेंगे तो आसानी से आप पाल सकते हैं और इनमें बीमारी भी नहीं आएगी और आप देसी भी पाल सकते हैं साथ साथ। बस दिक्कत ये आती है कि आपको पावर, मैन पावर का ज़्यादा यूज़ करना पड़ेगा। अगर आप मैन पावर नहीं लगाते हैं तो आपको खुद को ज़्यादा एफर्ट लाना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि छत पे अगर कोई गंदगी होती है तो आपको सफाई करनी पड़ती है, फिर पूरी छत से उसको लेके नीचे लेके जाना पड़ता है, फिर आप उसे कहीं फेंकने ले जाएंगे। तो इसलिए ये चीज़ पर काफ़ी मुश्किल होता है कि आप इसकी सफाई करो, फिर उसको किसी कट्टे में डालो या किसी बोरे में डालो, फिर उसको नीचे ले जाओ, फिर उसको कहीं फेंक के आओ। तो ये चीज़ इसमें समस्या लगती है मुझे, क्योंकि इसको आप छत पे जला नहीं सकते। अगर आप यही चीज़ मट्टी ज़मीन पे पाल रहे हैं बकरियाँ तो आप उस चीज़ को जला सकते हैं। बाकी ये इसका कमरा है, इसमें मैंने हमने चौकी लगा रखी है और एक पंखा और एक बल्ब लगा रखा है। देखो मैं आपको बल्ब और पंखा दिखाता हूँ। देखिए ये तो पंखा है इसका, और काफ़ी बढ़िया व्यवस्था कर रखी है हमने भी। ऐसा नहीं कि खास हमने कुछ इन बकरियों के लिए कुछ किया नहीं है, हमने भी एक अच्छी खासी ठीक ठाक व्यवस्था कर रखी है। मैं ज़्यादा ठीक तो नहीं बोलूँगा, लेकिन ठीक ठाक ही बोलूँगा। अच्छा खासा बल्ब और पंखा दोनों लगा रखा है। और मैंने टीन की जगह करकट यूज़ किया है। जो करकट होता है वो थोड़ा कम गर्म होता है। आप इस करकट पे आप कुछ पुआल वगैरह या कुछ ऐसी सूखी घास या कुछ भी कबाड़ रख सकते हैं जिससे कि अंदर गर्मी कम आए। और ये मैंने मुर्गियों के लिए बना रखा है कि इस पर वो बैठ सके, और मुर्गी बैठती भी हैं इस पर। और चूँकि मुर्गियों को जो ऊंची जगह पर बैठना अच्छा लगता है, इसलिए मुर्गियाँ इसी पे आके बैठती हैं। और मैंने बकरियों के लिए चौकी वगैरह लगा रखा है जिससे कि बकरियाँ चौकी पे बैठे। ये देख रहे हैं कि ये देसी बकरी से क्रॉस कराया हुआ गुजरी का नस्ल है। और बाकी ये भी मुर्गी का एक छोटा सा कमरा है, इसमें मुर्गी रह लेती हैं। ऐसे छोटे छोटे जुगाड़ करके आप आसानी से बकरी पालन और मुर्गी पालन भी एक साथ पाल सकते हैं। वरना अगर आप इन चीज़ को ज़मीन में पालते हैं तो वो ज़्यादा बेटर है। छत पे आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है। आप चारा लेके आएंगे तो चारा फिर ऊपर लेके आओगे, फिर दोगे। आप इनके लिए भूसा लेके आओगे तो भूसा भी ऊपर ला के देना पड़ेगा। तो इसलिए बहुत सी समस्या आती हैं, मैन पावर ज़्यादा लानी पड़ती है। आप अगर मैन पावर नहीं लगाएंगे तो आपको खुद से ज़्यादा एफर्ट करना पड़ेगा, आपको खुद से ज़्यादा काम करना पड़ेगा। तो इसलिए आप छत पे पालते हैं तो ये समस्या आएंगी। अब देखिए ये सब कबाड़ हो गया, कितना लकड़ी वगैरह पत्तों से इकट्ठा हुआ है। तो सब इन सबको साफ़ करके अब इनको नीचे ले जाना पड़ेगा, यहाँ तो जला नहीं सकते इसको, तो इसलिए बहुत कुछ करना पड़ता है। और ये बाकी इनका फीडर है, मैंने दो फीडर बनाए थे, एक फीडर तो टूट गया है, बाकी एक है, और जो दूसरा टूट गया उसको भी यूज़ कर लेते हैं हम लोग, ईंट लगा के खड़ा कर देते हैं जैसे ये। बाकी मेरी वीडियो अच्छी लगे तो like and share and subscribe.